हाँ होता है, एग्जाम में इतना आसान नहीं होता है कि क्वेश्चन को पकड़ पाना, इसीलिए हम कहते हैं कि कंसंट्रेशन के साथ ही अप्रोच किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। अपने मन के जो अणु परमाणु है ना, उनको बहुत शांत रखने की जरूरत होती है, क्योंकि घड़ी की जब टिक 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 करती है तो बड़ा मुश्किल होता है खुद को शांत रख पाना। चलिए, तो ये क्वेश्चन था एक मार्क्स में, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। यहाँ टी दे रखा है, R cube to R cube, be a linear transformation satisfying T one zero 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 one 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 zero one zero zero, इस तरह से दे रखा है। आप यहाँ से देख पा रहे हो कि ये जो हमारे वेक्टर्स है ना, one zero zero one one zero and one one one, ये एल आई है, है ना? बिल्कुल मीनू जी, अगर ये एल आई वेक्टर्स हैं तो अगर इनकी रेंज सेट हम देखेंगे तो उसकी देख लेते हैं कि नलिटी क्या आ रही है या डायमेंशंस क्या आ रही है, वहां से चेक कर सकते हैं वन वन है कि नहीं। अगर नलिटी में कोई वेक्टर चला जाएगा तो हम बता सकते हैं कि हमारी जो टी है वो कैसी है, सिंगुलर मैट्रिक्स बनेगी, नहीं तो नॉन सिंगुलर बनेगी। क्लियर है ना? ऐसे ही करते हैं, ठीक है। तो डायरेक्ट यहाँ से डिटरमिनेंट निकाल के भी सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो आप रैंक निकाल के भी सॉल्व कर सकते हो। तो मैंने क्या किया है, बाद वाले जो वेक्टर्स दे रखे हैं ये क्योंकि एल आई दिख रहे हैं, ठीक है, आप इसको चेक भी कर सकते हो। यहाँ से हमने इसकी रैंक निकाल ली, आप डिटरमिनेंट निकाल के भी देख सकते थे, नॉन जीरो आ जाती तो वहां से नॉन सिंगुलर बोल देते। और फाइनाइट के केस में क्या होता है, non singular means one one and non two, यही है ना रिजल्ट। हम्म ठीक है। तो यहाँ से जब हमने रैंक निकाली तो रैंक हमारी क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। दो पाइवोट मिल गए हमको, तो रैंक टू मिल गई, तो लेस देन क्या है, थ्री के बराबर नहीं है, तो neither one one nor on two, finite के केस में ऐसे ही चलता है। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आई थिंक किसी को डाउट नहीं होगा इस पे।